यह Bible in one year का हिंदी प्रकरण है, 199 दिन, अपने लिए परमेशर के प्रेम को कैसे महसूस करें? रॉबी विलियम के द्वारा एक गीत है महसूस करना, जिसमें वह लिखते हैं मैं सच्चे प्रेम को महसूस करना चाहता हूँ, परमेशर चाहते हैं कि आप अपने लिए उनके प्रेम को महसूस करें, वह चाहते हैं कि आप अपने हृदे में उनके प्रेम को स्विकार करें, आ आज आप एक नए तरीके से उनके प्रेम को ग्रहन कर सकते हैं। मुझे याद है जब हमारा पोता दो वर्ष की उमर में अपने पिता के प्रेम को महसूस करना चाहता था, उसने अपने दोनों हाथों को उठा कर कहा, गले लगाओ पिता जी, मेरे बेटे ने अपने बेटे को उठाया, अपनी बाहों में उसे लिया, उसे गले से लगाया, उसे चूमा और उसे गले लगाया। पिता के हाथों को थामना एक अद्भूद वस्तु है, लेकिन इससे भी बड़ी चीज है कि उनके हाथों ने आपको समेटा हो। यह परमेश्वर के प्रेम के अनुभव का एक उधारन है। हम जानते हैं कि क्रूस के द्वारा परमेश्वर हमसे प्रेम करते हैं। परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस रीती से प्रगड करते हैं कि जब हम पापी ही थे तभी मसी हमारी लिए मरे। रोमियों पाँच का आठ। पवित्रात्मा के द्वारा हम परमेश्वर के प्रेम का अनुभव करते हैं क्योंकि पवित्रात्मा जो हमें दिया गया है उसके द्वारा परमेश्वर का प्रेम हमारे मन में डाला गया है 5 का 5 सेन्ट अगस्टीन बताते हैं सम्पूर्ण बाइबल कुछ नहीं करती केवल परमेश्वर के प्रेम के विशय में बताती है रहनियरो केंटल मैसा लिखते हैं यह संदेश है जो बाकी सभी संदेशों का समर्थन करता है और समझाता है परमेश्वर का प्रेम बाइबल के सभी क्यों का उत्तर है क्यों स्रिष्टी का निर्माण क्यों इशु का देहधरन क्यों छुटकारा यदि बाइबल के लिखे हुए वचन बदल कर एक बोले गए वचन बन जाएं और केवल एक आवाज बन जाएं यहाँ आवाज समुद्र की गरजन से अधिक शक्तिशाली आवाज चिला उठेगी पिता आपसे प्रेम करते हैं बाइबल में परमेश्वर जो कुछ करते और कहते हैं वह प्रेम है यहाँ तक की परमेश्वर का क्रोध और कुछ नहीं बलकि प्रेम है परमेश्वर प्रेम है बजन सहिता 86 का 11 से 17 तक परमेश्वर का प्रेम महान और व्यक्तिगत है जब आप अपने लिए परमेश्वर के प्रेम की महानता को जानते हैं तब उत्तर होता है आराधना हे प्रभू, हे मेरे परमेश्वर, मैं अपने संपूर्ण मन से आपका धनिवाद करूँगा और आपके नाम की महिमा सदा करता रहूँगा दाउद जानते थे कि यह व्यक्तिगत परमेश्वर का प्रेम था जो हर व्यक्ति से प्रेम करता है वह लिखते हैं क्योंकि आपकी करुणा मेरे उपर बड़ी है, दाउद की तरह आप परमेश्वर की प्रिये-प्रिये संतान है अपने आपको पूरी तरह से परमेश्वर को देने के द्वारा वह अपने लिए परमेश्वर के प्रेम के प्रती उत्तर देना चाहते थे. परमेश्वर आप दयालू और अनुग्रहकारी प्रेमी और वफादार हैं। आपका धनिवाद क्योंकि मेरे लिए आपका प्रेम बहुत महान और बहुत व्यक्तिगत है। मुझे एक चित्त हृदे दीजिए। नयानियम रोमियों चार का सोला से पाँच के ग्यारा तक परमेश्वर का प्रेम दर्शाया गया और उंडेला गया। क्या आप विश्वास करते हैं कि परमेश्वर सच में आप से प्रेम करते हैं। आपसे प्रेम करते हैं और आपको जीवन देना चाहते हैं, वह मरे हुओं को जीवन देते हैं, परमेश्वर ने ईशु को मृत्यू में से जीवन किया, एक दिन जो मसी में मर गए हैं, उन्हें भी पुनुरोथित जीवन दिया जाएगा, इसी दोरान ईशु ने कहा कि वह आय ताकि आप जीवन पाएं और बहुतायत का जीवन पाएं, यह होना दस का दसुरोथित, पुलूस अबरहाम के विश्वास का वरनन करते हैं, अबरहाम ने परमेश्वर के वायदे पर विश्वास किया, कि उन्हें और सारा को एक संतान उत्पन होगी, यद पी मानवी से यह बात संभव नहीं थी, हमने अबरहाम के विश्वासी होकर परमेश्वर की प्रतिग्या पर संधेक किया, पर विश्वास में द्रड़ होकर परमेश्वर की महिमा की और निश्चे जाना कि जिस बात की उन्होंने प्रतिग्या की है, वह उसे पूरा करने में भी सामर् दो में पॉलूस बताते हैं कि अबराहाम विश्वास के द्वारा सत्यनिष्ट ठहरे लेकिन विश्वास के द्वारा सत्यनिष्ट ठहरना केवल अबराहाम के लिए नहीं था वरन हमारे लिए भी जिनके लिए विश्वास सत्यनिष्टा गिना जाएगा अर्थात हमारे लिए जो उस पर विश्वास करते हैं जिन्होंने हमारे प्रभू ईश्यू मसीख को मरेहूं में से जिलाया आप भी विश्वास के द्वारा सत्यनिष्ट घोशित किये गए हैं वह हमारे अपराधों के लिए पकड़वाए गए और हमारे सत्यनिष्ट रहने के लिए जिलाए भी गए पॉलूस इस तथी के डगमगाने वाले परिणामों के विश्वे में बताते हैं क्योंकि आप विश्वास के द्वारा सत्य निश्ट ठहरे हैं, इसलिए आप परमेशुर के साथ शांती में हैं, आपने उनकी उपस्तिती में प्रवेश पा लिया हैं, आप उनके नजदीक जा सकते हैं और हर दिन उनसे बात कर सकते हैं, यह जानते हुए कि आपके और उनके बीच में कोई दिवार नहीं है, केवल यही नहीं, वरन हम क्लेशों में भी घमंड करें, हम अपने कश्टों में आनन मना सकते हैं, क्योंकि क्लेश से धीरज और धीरज से खरा निकलना और खरे निकलने से आशा उत्पन होती है, और आशा से लज्जा नहीं होती, क्योंकि पवित्रात्मा जो हमें दिये गए हैं, उनके द्वारा परमेश्वर का प्रेम हमारे मन में डाला गया है। कि परमेश्वर से मांगिए कि आपको अभी भर दें। पॉलूस को परमेश्वर के प्रेम के विशह में और भी कहना है। वह कहते हैं कि जब आप अपने विरुद्ध थे तब परमेश्वर ने ईशू को आपके लिए मरने भेजा। परन्तु परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस रीती से प्रगट करते हैं कि जब हम पापी ही थे तभी मसी हमारे लिए मरे। इसी तरह से आप जानते हैं कि परमेश्वर आपसे प्रेम करते हैं। परमेश्वर ने अपने एकलोते पुत्र को अपनी गोद से हटा कर क्रूस पर जाने दिया, यदि पी हम इसके योगी नहीं थे, हम भक्तिहीन पापी थे, इशु हमारे लिए मर गए, परमेश्वर ने अपने निज पुत्र को भी न रख छोड़ा, वह आपसे इतना अधिक प द्वारा हमारा मेल परमेश्वर के साथ हुआ, तो फिर मेल हो जाने पर उनके जीवन के कारण हम उद्धार क्यों न पाएंगे? इशु मसी, आपका धनिवाद क्योंकि आप मेरे लिए मर गए, आपका धनिवाद क्योंकि आप मुझसे बहुत अधिक प्रेम करते हैं, और इसलिए मैं अपने भविश्ची के विशय में आश्वस्त हो सकता हूँ, मैं मांगता हूँ कि आप फिर से पवित्रात्मा के द्व अपने प्रेम को मेरे हृदे में उंडे लें, और मेरे लिए आपके गहरे प्रेम को महसूस करने में मेरी सहायता करें। क्या आप जानते हैं कि परमेश्वर का क्रोध कुछ और नहीं बलकि प्रेम है? यहाँ पर हम इसके एक उधारन को देखते हैं। यूसुफ पर आने वाली विपत्ती का हाल सुन कर शोकित नहीं होते। बात यह नहीं है कि जीवन की अच्छी वस्तूओं का आनंद लेते हैं। इसमें से कोई भी अपने आप में पापमय नहीं है। इसके बजाए ऐसा इसलिए है क्योंकि वे परमेश्वर के लोगों की स्थिती के विशय में चिंता नहीं करते हैं। परमेश्वर उस घमंड और अख़डपन से नफरत करते हैं। जो हमारे लिए परमेश्वर की जरूरत को नहीं पहचानता और हमें परमेश्वर के प्रेम का अनुभव करने से दूर रखता है। और दूसरों से उस तरह प्रेम करने नहीं देता जैसा कि परमेश्वर उनसे करते हैं। यदि leaders ने परमेश्वर के लोगों से प्रेम किया होता, जैसा परमेश्वर उन से करते थे, तो वे इस बात से शोकित होते कि उनका देश बरबाद हो रहा है। परमेश्वर अन्याय को बढ़ता हुआ देखने से संतुष्ट नहीं थे, वह अपने लोगों से बहुत ज्यादा प्रेम करते थे, उन्होंने आमोस को चिताया कि जाकर उन लोगों को बताए कि जो वे कर रहे हैं उसका क्या परिणाम होगा और उन्हें परमेश्वर की और फि इस्तता करनी चाहिए, हे परमेश्वर शमा करिए, अपने महान प्रेम में हम पर दया करिए, आपका धनिवाद क्योंकि आप अपने चर्ट से प्रेम करते हैं और आपके पास मरेहुओं को जीवन देने की सामर्थ है, परमेश्वर हम प्रार्थना करते हैं कि आप ऐसे वचन को सुनते हैं और उसे साहस, सामर्थ और प्रेम के साथ बोलते हैं आमोस चेकचार, तुम हाती दात के पलंग पर लेटते और अपने अपने बिचोने पर पाव फैलाएं सोते हो, ऐसा मौका अच्छा है आज का वचन क्योंकि तेरी करुणा मेरे उपर बढ़ी है और तूने मुझको अदोलोग की तह में जाने से बचा लिया है बजन सहीता 86 का तेरा